नमस्कार विद्यार्ति मित्रो इस्टेंड टैंथ सब्जेक्स सोसिल साइड इंग्लिश मेडियों चैप्टर फाइब इंडियाज हेरिटेज साइंस एंड टेकनोजी में आपका श्वागत है हम सेकेंड कोश्चन को हम रीड कर रहे हैं इसके पहले भी हमने दो कोश्चन जिसमें हमने देखा क्यमेस्ट्री के बारे में मेंठील जी के बारे में सायंस ए टेक्नोजी का मिनिंग पढ़ा अब इस चैप्टर का सबसे जो मौस्ट इंपोर्टेंट कोशन पूछा जाता है जो बोर्ड के एक जहां में सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है साइंस अब मेडिशीन एंड सर्जरी भारत में अचीवमेंट अभूत पूर्व सिद्धी यानि जिसको हम पा नहीं सकते थे जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते थे ऐसा अचीवमेंट मेडिशीन और सर्जरी में आमने किया है सिंस एनिशियन प्रियट महर्शी चरग, महर्शी सुस्रुथ और वागभट जैसे पायोनिट थे जिन्होंने इंडियन मेडिशीन, साइंस और सर्जरी को तीयर इंटेंस रिशर्च एंड रीश तू दे ग्रेटेस्ट आइड जो भारत के मेडिशन, साइंस और सर्जरी की खोज करके उन्हें ग्रेटेस्ट आइड पहुती ऊची अस्तान तक पहुचाया किसने महर्शी चरग, महर्शी सोश्रुथ और वागभट जैसे बाहर्शी च महर्शी चरग, नाम पर सही आपको इनके ग्रंद का नाम बताना है, महर्शी चरग ने चरग समिन्ता नाम के बुक लिखी, जिसके अंदर मेडिशनल हर्प, 2000 मेडिशनल हर्प के बारे में जानकारी दिये, महर्सी सूसरुत महर्सी सूसरुत had mentioned instruments used in surgery महर्सी सूसरुत ने अपनी मुक में जिसका नाम ता सूसरुत समिन था यहाँ पर है नहीं लिखा हुआ लेगिन आपको याद रखना है पेंसी लिए पेंसी साइड में लिख सकते हो महर्सी सूसरुत के मुक का नाम था सूसरुत सहीं था जिनोंने surgery के लिए instrument बता है the instrument were so sharp यह instrument इतना ज़्यादा sharp था नुखीला था that they would built a single vertical hair in two divisions वहाँ single hair एक सिर के बाल को खड़े बाल को vertical hair खड़े बाल को two divisions दो भाग में उसे divide कर सकता था यह operation के instrument इतने ज़्यादा sharp नुकी लेते धारदार थे कि सिर के खड़े बाल को दो भागों में divide कर सकते थे वागभट एज रिटेने बुक वागभट समिनता यह तीसरी बुक है वागभट ने लिखी इसे है वागभट इस रिटेने बुक वागभट समिनता इस अलसो वेरी इंपोर्टेंट वर्क study of चरक समिनता सुसरुट समिनता देख़े बच्चो student यह देखो आपका यह बुक का नाम आ गया यहाँ पर महर्सी सुसरुट के बुक का नाम नहीं दिया है लेकिन यहाँ बुक का नाम दिया है तीन जो नाम दिये महर्सी चरक महर्सी चरक का बुक का नाम है चरक समिनता महर्सी सुसरुट बुक का नाम है सुसरुट समिनता और वागभट के बुक का नाम है वागभट समिनता इस वेरी यूज़ फूल फोर एवरी डॉक्टर हिंदू हर्बल साइंस अफ एनिशन टाइम इस इन इन विश्टम विद यूज़ कलेक्शन अफ मिनरल्स एंड मेडिसिन फ्रों प्लानेट्स एंड एनिमल्स हिंदू हर्बल साइंस में प्राचीन समय में काफी ज्यादा कलेक्शन देखने को मिलता है जिसमें मिनरल्स हैं मेडिसिन से और प्लांट्स एनिमल्स है जो एनिमल्स के और पोधों के बारे में मेडिसिन मिनर्स इसके अंदर कलेक्शन किये गए एनिमल्स का भी लानेज़् के द्वरा बनाये जाने वाले मेडिशिन भी इसके अंदर मिलते हैं तिस है एज प्रजेंटेडेड ए डीटेल एंड कॉंप्लिकेटेड प्रोसेस ऑफ मेकिंग मेडिशिन इसके अंदर सारी दवाईयों का डेटेल दिया गया है, प्रजेंट डेटेल किया गया है और complicated process of making medicine, दवाई को बनाते समय, complicated process कौन कौन से प्रक्रिया की गई है, कितनी मुशिबत से इसे बना गया, कितनी मुश्किलों से बना गया, वो सारी चीज़ें से बताए गई है, and उस medicine का, their classification, their uses, उसको किस तरह से classification अलग-अलग करना है, उसका यूज कैसे करना है, यह सारी जानकारी इंदू herbal science में दिया गया है, they could even stop blood circulation with bowel sap bandage, वे blood circulation को, bowel sap bandage मतलब कटोरे अकार का, bowel means कटोरा, sap, कटोरे अकार का bandage बना के blood circulation को रोख सकते थे, they could skillfully operate on, वे operate कर सकते थे, operation कर सकते हैं, किस से related, एबोर्ड में, पेंट से related, जो यह पेड़ू होता है, ना भी होता है, उससे related, kidney आप जानते ही हो, cataric, मतब आखों से जुड़ा हुआ, जैसे मोतिया भी कहते हैं, हर्निया, जांक के पास होता है, stone, पत्री, पास, जानते हो, भगंदर भी कहते हैं, and blader, इन सभी से जुड़ेवे operation कर सकते थे, blader का मतलब आप लोग समझते होंगे, blader का मतलब आप सभी लोग समझते होंगे, जिसके इन सभी से रिलेटेड इसमें operation किये जाते थे, they could classify also join the broken or dispelous bones and extract the things paracet into the body easily and scalefully, recognize septum and dynode the disease, यनि कोई भी हड़ी या joint तूट गया हो, या अपनी जगह से खिसक गया हो, उसे भी अच्छी तरहिके से आसानी से जोड सकते थे, things paracet into body easily and scalefully, सरीर के अंदर कोई भी चीज़ अगर गुश गया हो, तो भी उसे आसानी से निकाल सकते थे, जब उस बीमारी का इलाज करते थे तो उसे रिकावरी जल्दी हो, इसलोग कई प्रकार के डायेट करने के लिए, डायेट मतलब खुराक लेने के लिए डायेक्शन भी देते थे, They had knowledge of plastic surgery, उन्हें plastic surgery का भी knowledge था, as well joining nose and ears, वह तूटे या कटे हुए नाक और कान को जोड सकते थे They showed a keen interest in teaching students the method of surgery by doing surgery on the dead body और on the wax statue, वह student को teaching यानि पढ़ाते भी थे, सर्जरी के method भी बताते थे सर्जरी का method बताने के लिए और dead body, real की dead body भी यूज़ करते थे, on the wax statue और mom का पुतला भी इस्तमाल करते थे They conducted risky operation during delivery, वहाँ, delivery के समय, बच्चे के जन के समय, risky operation करने से भी इचकी चाते नहीं थे They were expert, gyernologist and pediatrician, gyernologist मतलब इस त्रियें सो जुड़े हुए बिमारियों के बारे में, women's related और pediatrician मतलब child related expert थे Veterinary science also developed in innocent India Veterinary मतलब पस्वों के बारे में भी हमारा innocent India में काफी development हुआ They wrote books on diseases related to the horse, जिसे संस्कित मर्ष्वा कहते हैं, एन elephant सा हस्ती Among them हस्ती आयरवेदा, साली होत्रा एंड अस्व शास्त्रा हार वेल नोन यह दोनों जो थे horse और elephant के बारे में उनके इलाज के बारे में बुक लिखा गया इन सभी के साथ साथ वाग भटन एक बुक लिखा जो सबसे में वेल्यूबल कंट्रिशन माना जाता जिसका नाम था हस्तांग हर्द है विद्यारती मित्रो हमने साइंस और मेडिस्टिन सर्जरी के बारे में पढ़ा जो लॉंग कोश्चन में आपको पूछा जाएगा और इसमें पूरा का पूरा आपने नॉलेज लिया इन्फरमेशन प्राप्त की पहले यूमन बोडी के बारे में उसके बाद एनिमल्स के ब भारत ने जब जीरो की खोज की तो ये पूरे वर्ल्स के बारे में पूरे विश्व के लिए इंडिया के लिए और पूरे विश्व के लिए भारत ने जब जीरो की खोज की तो ये पूरे वर्ल्ड के लिए काफी ज़्यादा महत्पूर्ण था जो इंडिया ने पूरे वर्ल्ड को एक गिव्ट के रूप में दिया डेशेमल सिस्टम, एलजेबर, थ्रोम, थियोरम और होधयान, जियोमेट्री एंड आर्थमेटिक आरी भट्टा डिस्कवर्ड जीरो जीरो की खोज जो की तो सबसे महत्पूर्ण था आरी भट्टा ने the process of writing zero after figures was discovered by the sake named grutasmad Zero को figure के पीछे रखकर लिखने का जो process था उसे किस ने बताया? The ancient Indian mathematician have decided the names of the numbers made up by placing 53 zeros after one एक संख्या के पीछे तिरपन 53-0 लगाने के बाद जो नंबर बनता है वो नाम भी इंडियन मैंथेमेटिशन ने दिया decimal system had been seen for measuring and weaving instrument which had been found from the remains of harappa and mohan jodha decimal system सरप्रता first time measuring मापने के लिए और वेटि में वजन करने में ये दो instrument में इसका यूज क्या करते था है decimal system का और यह हमें कौन से संस्कृति यानि कौन से कल्चर में देखनों को मिला हरप्पा है मोहां जोदारों भास्कराचार्या आपके mathematician ने टू बुक्स लिखे अपका नाम था लीवदी गणिद और यह दोनों बुक कब रिटेशन हुए वन थाउजन्ड वन फिप्टी एडी में He discovered sign of addition, subtraction ये दोनों जो बुक लिखी गई लीलावाती गनित और बीज गनित इसके अंदर addition और subtraction प्लस और माइनस इन दोनों sign की खोज की गई थी ब्रह्म गुपता introduced the types of equation बोधा यान discovered theorem जिसे हम ये प्रमय के नाम से जानते हैं triangular polishing आप अस्तम had decided the measurement of sacrificial parts यग वेदाज used for Vedic यज्याज in शुल्व सुत्रा 1800 BC तो इस तरह से आपने देखा बच्चो कि ब्रह्म गुपता ने equation के बारे में introduction दिया बोधा यान ने theorem की खोज की और आप अस्तम ने ये decide कि कौन से ये ज्याज सुल्व सुत्र रूल्स की हमें जरूरत कहां पड़ेगी कौन सा रूल्स सुत्र लगाया जाएगा ये सारी चीजे 1800 BC में खोज कीगी जिसे हम सुल्व सुत्र के नाम से चानते हैं अरे बट्टा हैड मेंशन दा वैल्यो पाई पाई की वैल्यू 3.14 बताए गई है इन हीज बुक आरे बट्ट्यम और ये वैल्यू किसने बताए आरे बट्टा ने कौन से बुक में आरे बट्ट्यम में ये अल्सो प्रपाउंड़ेड देट पाई इज कॉंसेटेंट टू सो ये सारी चीज़े आप प्रीवियस क्लास में इस्टेंडर 9, 10 में आप पड़ चुके हो और ये सारी कोज आरे बट्ट्यम की थी अपनी बुक आरे बट्ट्यम में मल्टिप्रेक्शन, एडिशन, सब्ट्रेक्शन, स्क्वायर रूट, क्यूब रूट, एसेक्टर, अस्टांग मेथ़ड इंटिडूच्ट बाई आरे बट्ट्यम इन हीज वर्क आरे बट्ट्यम ने दो बुक लिखी, एक का नाम था दासगीति का और एक का नाम था आरे बट्यम, एस्टोनोमी के बारे में बुक लिखिया गया, बुक लिखा जिसका नाम है आरे शिद्धान, और कई ऐसे सॉलूचन थे अर्थमेटिक और जिओमेट्री के लिए जिसके बारे में बुक लिखा गया, एमोंग देव, देश्कोलर्स लाइक बोधायान, आपस्तम, कात्यायान, भास्कराचार, एंड ब्रह्मगुप्ता, आर इंक्लूडेट मैं इसकोलर्स में बोधायान आपस्तम कात्यायान भास्कराचार ब्रह्म गुपता जैसे कई लोगों को इंक्लूड किया जाता है तो स्टुडेंट्स साइंस और मेडिसें सर्जरी और मैथेमेटिक्स ये दोनों आपके लिए काफी इंपोर्टिंट सौर्ट नॉट में कोश्चन में पूछे जाएंगे अब हम बात करते हैं अदर साइंस में मेनी बुक्स वे रिटेन और वेरियस साइंस इन दे अनिशन इंडिया कई ऐसे पुस्तक लिखे गए बुक लिखे गए जो MCQ में आपको ये मेच बॉक्स में पूछा जाएगा जिसमें फर्स्ट नेम आता है परजनन सास्त्र जिसके ऑथर अतवलेखक रैटर का नाम है ब्रम ब्राव्य पांचाल सेकंड बुक का नाम है किस्सा संग्र जिसके ऑथर है चक्र पानी दत थर्ड है काम शुत्रा वात्सायान फोर्थ है व्रुक्ष अयर्वेदा महर्सी पारशर फिप्त है योगी शास्त्रा महर्सी पतंजली सिक्स नाम है यंत्र सर्वश्वा महर्सी भार्दवाज लास्ट सेवन नंबर की बुक का नाम है काल गर्णा जिसके और्थर है सक्मुनी यह जो आप टेवल देख रहे मेच बोक्स में पूछा जाएगा इंपोर्टंट कोश्शन हमने इंप्रमियशन ले लिए इंपोर्टंट कोश्शन मेडिशन इन सर्जरी मैतेमेट्क्स वास्तुसायक केमेस्ट्री यह सारी यह जितने भी आपक смiquel बता है प्रस्ट मता ही कोशर जाएग जाएगे